आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है। इसमें बोला गया है percentage change in pressure of a given mass of gas filled in a container at constant temperature is hundred percent. तो पूछा जा रहा है कि वॉल्यूम कितना चेंज करेगा, उसका percentage change in volume क्या होगा। सपोज करो यहाँ पे हमारे पास एक कंटेनर है इनिशियली जिसका प्रेशर यहाँ पे P1 equals to P है, ठीक है, टेम्परेचर T है, वॉल्यूम भी है। अब क्या होता है कि इसके जो प्रेशर है इस कंटेनर का उसको चेंज कर दिया जाता है। प्रेशर सपोज करो चेंज करके P2 कर दिया गया, ठीक है, टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट रखा गया है और वॉल्यूम हमें फाइंड करना है। अब यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या है, P2 है। तो P2 बोला गया है कि जो पहले कंटेनर का प्रेशर था उससे 100% इंक्रीज कर दिए गए। तो 100% इंक्रीज कर दिए तो P2 equals to क्या होगा, P1 plus hundred percent of P1, मतलब P1 से इंक्रीज किए तो P plus hundred percent मतलब 1 हो गया इंटू P। तो जो P2 की वैल्यू आ जाएगी फाइनली वो कितनी आ जाएगी, 2P आ जाएगी, ठीक है। तो P2 जो रखा गया है that is equals to two P रखा गया। और ये जो पूरा प्रोसेस किया गया है वो किस पे किया गया है, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस है। कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस मतलब क्या हो गया, बॉयल्स लॉ, ठीक है। तो बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस पे एट कांस्टेंट टेम्परेचर, देखिए एक्चुअली में आइडियल गैस इक्वेशन जो होता है उसके अकॉर्डिंग हम क्या कह सकते हैं कि जो P1 V1 upon T1 होगा वो equals to P2 V2 upon T2 होता है, ठीक है। तो इफ़ अगर T1 equals to T2 हो जाता है, ठीक है, T1 equals to T2 हो जाएगा तो P1 V1 equals to P2 V2 हो जाएगा कि नहीं, ठीक है। और बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग भी यही कहता है कि एट कांस्टेंट टेम्परेचर पे फॉर अ क्लोज सिस्टम क्या होता है, P1 V1 equals to P2 V2 होता है, ठीक है। ये बॉयल्स लॉ भी यही कहता है। चलिए अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि V2 की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो हमें P1 बोला गया है, P है, V1 हमने V लिया है, P2 हमने निकाला 2P आया, V2 हमें फाइंड करना है। तो V2 कितना आ जाएगा, P V upon two P. तो P से P, P cancel हो जाएगा तो V2 जो आएगा वो क्या आ जाएगा, V upon two आ जाएगा, ठीक है। तो V2 की वैल्यू कितनी आ गई, V upon two. तो पूछा गया कि percentage चेंज कितना होगा, ठीक है। तो चेंज इन वॉल्यूम कितना आया, चेंज इन वॉल्यूम मतलब del V that is V two minus V one, तो ये आ जाएगा कितना, V two V by two minus V, तो डेल वी आ गया minus V by two. Percentage change पूछा गया है तो परसेंटेज चेंज हमें फाइंड करना है, तो ये कितना हो जाएगा, change in volume divide by जो इनिशियल वॉल्यूम था V one into hundred percent, तो that is minus V by two divided by V into hundred percent, तो ये कितना आ जाएगा, minus one by minus fifty percent आ जाएगा। ठीक है, मतलब माइनस फिफ्टी परसेंट का क्या आने का मतलब क्या है कि पचास परसेंट वॉल्यूम डिक्रीज हुई। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, डिक्रीज, डिक्रीजेज बाय फिफ्टी परसेंट, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी और ये सॉल्यूशन भी क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।